बच्चों पिछली तासिका के समय कक्षा सात्वी में हिंदी विशे को लेकर हमने कविता का आध्यन किया था उस कविता का नाम है मै रूठू मा और मनातू इस कविता का आध्यन करने के बार इस कविता के पन्ना नंबर 40 पर कावे बोध रुपी प्रश्ण है इन प्रश्णों को हम क्या करेंगे सुनेंगे जैसे कावे बोध के अंतरगत इन प्रश्णों के जवाब मैं आपको सुनाता हूं काव्य बोद के अंत्रगत मोखिक और लिखित दो प्रकार के प्रश्णा है इन में से पहले हम मोखिक प्रश्णों का अध्येन करेंगे जैसे इन प्रश्णों के उत्तर दे answer these questions मोखिक प्रश्णों में पहला प्रश्णों का मा शब्द सुनकर मा क्यों दोड़ पड़ी मा शब्द सुनकर मा इसलिए दोड़ पड़ी अपने बच्चे की हर्शद्वनी सुनकर सुनी कुटिया में बैटी मा अपने बच्चे को लेने के लिए दोड़ पड़ी मा शब्द सुनकर मा क्यों दोड़ पड़ी अपने कुटिया में बैटी मा अपने बच्चे की हर्षदोनी किलकारी सुनकर अपने बच्चे को प्यार से लेने के लिए दोड़ पड़ी मा को बच्चा कैसा लग रहा था? मा को बच्चा बड़ा ही नटकट और प्यारा लग रहा था उसे डर था कि मेरा भाग्य कही रूट न जाए इसलिए इस प्रश्ण का जवाब मा को बच्चा बड़ा ही नटखट और प्यारा लग रहा था क्योंकि वो उसका भाग्य था ग, बच्चे ने किस बात को अच्छी बात कहा तो बच्चों ने इस बात को अच्छी बात कहा वो कहता था कितनी अच्छी बात है जैसे मैं रूटू मा और मनातू कितनी अच्छी बात कही है मा तुने बच्चे ने किस बात को अच्छी बात कहा बच्चे ने मैं रूटू मा और मानातू कितनी आच्ची बात कही है इस बात को बहुत अच्छा कहा। इस भाव की पंग्तिया कविता से पड़े जैसे तीन वाक्य यहां पर दिये गए उस भाव की जो पंग्तिया है उसे हमें क्या करना है पड़ना है। जैसे परले वाक्य मा दूर से आई इस आवाज को सुनकर मा बैचैनी भरे रुदय को संभाल उटकर दोड़ पड़ी। इस भाव की जो पंग्तिया है यहां पर लिक्की गई है जैसे मा फिर एक किलक दुरागत गुंज उटी कुटिया सुनी। मा दोड उटी दोडी मा उट दोडी भरे रुदय में लेकर उटकंता दुनी। यह शब्द कविता में मा को इस पंग्तिया को उसका अर्थ बताती है। मा दूर से आई इस आवाज को सुनकर मा बैचैनी भरे रुदय को संभाल उटकर दोड़ पड़ी। इस कविता की जो पंग्तिया है तो यह है मा फिर एक किलक दुरागत गुझ उटी कुटिया सुनी। मा उट दोडी भरे रुदय में लेकर उटकंता दुनी। मा रुदय में भरी उटकंता को लेकर अपनी तिवर लालसा को लेकर सुनी कुटिया में बैटी अपने बच्चे की किलकारी हर्ष दोनी सुनकर उसे लेने के लिए दौड़ पड़ी। उसके बाद माते पर गुंगराले केश बिखरे मिट्टी से भरी दो बाहे मा से लिपड गई। जैसे यहां पर दिया गया है वो कहती है लुट्री खुली अलक रजदूशर बाहे आकर लिपड गई नीशा ताप्षी की जलने को ददक पुटी बुझती रुनी। जैसे माते पर गुंगराले केश बिखरे हुए मिट्टी से भरी दो बाहे मा से लिपड गई। अपने बच्चे की मस्तक पर लुट्री खुली अलक रजदूशर बाहे आकर लिपड गई नीशा ताप्षी की जलने को ददक उटी बुझती दुनी। अपने खेलते हुए बच्चे के रजदूशर बाहें को लेकर वो लिपड गई। साथ में उसने अपने बच्चे के मस्तक्स पर लुट्री खुली अलक याने पलक्यों को पीछे सरकाया। और अपने इस नन्ने बच्चे को नटकड बच्चे को रातरी के समय वो क्या करती है। अपने नजदिक लेकर बैठती है और प्यार से उसके मास्ते पर हाथ रखकर खहती है। निशा तापशी की जलने को ददक उठी बुष्पी धुनी। उदास मनवाली उस अपतपश्विनी का रुदय मम्ता से भरूटा। अपने उदास चेरे को लेकर जब मा कुटिया में अपने बच्चे की राह देखती हुए बैठती है। उसी समय अपने बच्चे की किलकारी हर्श दुनी आवाज उसकी कानों पर आती है। वो स्वक्त अपनी मा प्यार सी उस बच्चे को अपने गोद में लेते हुए रात्री के समय सूती है और अपने बच्चे के सिर्फ पर हात फेरती है लुट्री खुली अलक रजधूसर भाय आकर लिपट गई निशाता पसी की जलने को ददक उटी बुस्ती धुनी इस तरह से हम इस भाव की पंक्तिया कविता से पढ़ सकते है उसका अर्थ बता सकते है क, ख, ग, ग, के बाड़, मना शब्द का प्रयोग कविता में दो विभिन आर्थों में आया है दोनों पंक्तिया पढ़िया और आर्थ बताए मना शब्द कविता की दोनों पंक्तियों में आया है जैसे मा अपने मा से कहता है कितनी अच्छी बात कही है मा तुने मैं रूठू और मना तू कितनी अच्छी बात कही ले मैं सोता हूँ आप जाकर बोलूँगा मैं आज नहीं और कहता है पके फलों से पेट भरा नींद नहीं खुलने वाली अब हे मा मुझे तुम नींद से जगाने का प्रस्ट शुम्बन लेकर सप्रसन्न मुझे जगाने का प्रेत्न करे और मैं इसे मानूंगा नहीं ये बात वो अपनी मा से कहता है मना शब्द का प्रेयोग कविता में दो भिन आर्थों में आया है दोनों पंक्तिया पड़े और आर्थ बताए मना शब्द इस कविता के दोनों पंक्तियों में आया है जैसे कवि कहते है जैसे कर पसाद मैं रूटू मा और मना तू कितनी अच्छी बात कहिए मा तूने मैं रूटू और मना तू उसके बाद दूसरी कविता के पंक्तियां जैसे मा फिर एक किलक दुरागत गुंज उटी कुटिया सुनी मा उट दवड़ी भरे रुदय में लेकर उटकंटा दूनी अपने बच्चे को लेकर मा क्या करते बढ़ी ही चिंतित होती है क्योंकि वो पिता का भाग्य है अपने पिता का वो प्रतिनिदी कर रहा है इसलिए मैं डरती हूं तू रूट न जाए करती कैसे तुझे मना मैं अपने पती का प्रतिनिदी है तू आरे पिता के प्रतिनिदी तूने भी सुक दुख तो दिया घना तूने भी तो अपने पिता के प्रतिनिदी की तरह सुक दुख दिया है और मैं डरती हूं तू रूट न जाए करती कैसे तुझे मना क्योंकि तुझे मैं डरती हूं कि तू एक बार रूट गया तो तुझे मनाना मुझे कटिन हो जाएगा इसलिए वो कहती है यारे पिता के प्रतिनिदी तूने भी सुक दुख तो दिया घना मैं डरती तू रूट न जाए करती कैसे तुझे मना यानि मा भी अपनी प्यारे बच्च से डरती है कि उसे रूट में नहीं देती है एक बार इदी वो बेटा रूट जाता है तो जल्दी मना आया उसे नहीं जा सकता और वो बच्चा कहता है मैं रूटू मा मना तो कितनी अच्छी बात है इस कविता को कंटस्त करके कक्षामी सुनाए इस कविता को कंटस्त करवा के आपको कक्षामी क्या करना है दूसरों को सुनाना है अब लिकित प्रश्णों की ओर हम बढ़ेंगे जैसे बालक के लोट आने पर मा को कैसा लगा बालक के लोट आने पर मा को अपना नटकट बच्चा आने के बाद बहुत ही अच्छा लगा मा प्रसन हो गई स्रद्दा मा प्रसन हो गई मा ने पुतर से क्या कहा मा ने पुतर से मैं डरती हूँ कि तू रूट न जाए और कहती है एक बार तू रूट जाए तो तुझे मैं कैसे मना लू उस उसे देखकर वो आनंद प्रकट करते है मा ने पुतर से क्या कहा मा ने पुतर से देखकर कहा कि मैं डरती हूँ कि तू रूट न जाए कही एक बार तू रूट गया तो तुझे मैं कैसे मना हो क्योंकि तूने तो अपने पिताजी की तरह भहुत सुक दुक दिये है घने और तू पिता का प्रतिनिदी है मेरा भाग्य है तुझे कैसे मना हो उसके बाद और बच्चे ने मा की बात का क्या उत्तर दिया और कहा कितनी अच्छी बात कही है मा तूने मैं रूट और मा मना तू बच्चे ने मा की बात का उत्तर दिया? अपना बच्चा जो है वो अपनी पिता का प्रतुनिदी है वो उसका भाग्य है और इस भाग्य को मैं कैसे मना करती क्योंकि एक बार ये रुट गया तो इसे मैं कैसे मनाऊ इस बात से मास रद्दा के मन में प्रसन्नता और विशाद दोनों के भाव एक साथ थे दो वो बच्चा कैसा था उसके रूप और स्वभाव के बारे में दो दो वाक्य लिखे चोकडी भरता था उसके स्वभाव में प्यार था अपनी मा से रूटता था लेकिन उसके पास वो बड़ी ही प्यार से रूटने की जिद करता था इसलिए बच्चा बहुत ही जिद्धी और प्यारा नटकड था इसलिए उस बच्चे के प्रति अपनी स्रद्दा मा के मन में भी प्रसनता के भाव थे और साथ में विशाद भी था क्योंकि एक बार ये दिये अपना प्यारा बच्चा रूट जाए तो उसे मनाने के लिए मुझे बहुत ही कटिन हो जाएगा क्योंकि ये जो बच्चा है अपने पिता का प्रतिनिदी है मेरा भग्य है तो इसे मैं कैसे रूटने दू इस तरह से मा और बच्चे के बारे सभाव के बारे में कवी ने भी अच्ची तरह से के वीचार लिखे है कवी का नाम है जैशनकर पसाथ अब उख्चिक तथा लिकित प्र Savannah के बाद हम बढ़ते यहें भाशा ग्यान के ओर भाशा ग्यान के अंतरगत कुल मिला के चार उप्रश्ण है इन प्रश्णों के हम क्या करेंगे उप्तर लेंगे निम्न लिकित शब्दों के दो दो परियावाची शब्द लिके जैसे राइट सिनॉनियम वर्ड्स विशाद दुख उदाशी मा माता माताजी ममता रुदै जिगर दिल मुरुग हिरन भरीन प्रसन्न, खुश, आनंद, रात, निशा, रात्र, भाग्य, नसीब, किस्मत, वनचर याने जंगल में चरने वाले वाइल्ड एनिमल पशु प्राणी जिने वनचर कहा जाता है वनचर याने पशु प्राणी विशाद दुख उदाशी मा माता माताजी रुदै जिगर दिल मुर्ग, हरिन, हिरन, प्रसन्न, खुश, आनंद, रात, निशा, रात्र, भाग्य, नसीब, किस्मत, वनचर, जंगल में चरने वाले पशु और प्राणी आधि हम दो दो परियेवाची शब्द भहुत ही आसानी से लिख सकते हैं एक के बाद दूसरा उपप्रश्ण भाषा ग्यान के अंतरगत इन सग्या के इन सग्या के इन सग्या शब्दों के आगे उपशयुक्त विशेशन शब्द लिखे right adjective शज्या लिखना है उसका अमने विशेशन लिखना है उस सग्या का कुटिया सोनी, कुटिया कैसी थी? सूनी थी, बाहे कैसी थी? रजदुशर, रजदुशर याने मिट्टी में खेलने के बाद जो हात होते न, बाहे याने रजदुशर बाहे, अलक याने लुटरी खुली, जैसे बच्चे के अलके, याने अलक याने लुटरी खुले हुई ब फल पके, रुदय भरे मन, रुदय भरे भरा मन, इस तरह से सघ्ञा के हम आगे इस प्रकार के विशेशन लगा सकते हैं, जैसे पन्ना नमबल 41 पर दिये हैं, मौखिक प्रस्णों के बाद लिखिक प्रस्ण लिखित के बाद भाषा ग्यान रुपी प्रस्ण इसमें दूसरा उपप्रस्ण सग्या के सामनी विशिशन लिखे कुटिया सुनी बाहे रजे दूसर आलक लुटरी खुली फल पके रुधय भरे भरा रुधय पणना नुमबर 42 पे आईए दिये गए उदार्नों को ध्यान से पड़े दुरागत दूर से आगत तत्पुरुष समाज देखो दुरागत याने दूर से आगत दुरागत याने दूर से जिसका हम आगत करते हैं अन्यव फुली वेक्ति को देखते हैं उसे तत्पुरुष समास कहा जाता है, सुख दुख, सुख और दुख, दुख दुख, जैसे सुख दुख, सुख और दुख, पती पत्नी, पती और पत्नी, दुख दुख समास, वन चर, वन में विचरन करने वाला बहुविग्रही समास, वन चर यानि वन में विचरन करने वाला जैसे पशु पक्षी प्रानी वाइल अनिमल वन में क्या करते हैं चरते हैं वन में रहते हैं इसलिए उन्हें शब्द हैं वन चर वन में विचरन करने वाला यानि बहु विग्रेश समाजकेओं की बहुत सारे पशु प्रानी वाइल अनिमल वन में चरते हैं इसलिए द शापता सकते हैं, जैसे निम लिकिढ शब्दों का समाश विग्रह करके इसे समाश का नाम लिखे, separate the compound words and write the name of the compound याने निम लिकिढ शब्दों का समाश विग्रह करके उसके सामने लिखे, रोग मुक्त रोग से मुक्त तत्पुरुष समाश हस्तलिकित हाथ से लिखा हुआ माता पिता द्वन्दो समाश माता पिता और पिता द्वन्दो समाश पेड़ पोधे पेड़ और पोधे द्वन्दो समाश पेड़ पोधे पेड़ और पोधे द्वन्दो समाश नबचर आकाश में विहार करने वाले बहुविग्रह समाश पश्यू हमेशा आकाश में विहार करते है नभचर आकाश में विहार करने वाले बहुविग्रही समाश जलचर पानी में रहने वाले बहुविग्रही समाश इस तरह से उस शब्दों के उपद से उधारन दे कर हम उसका अर्थ भी लिख सकते हैं उसके समाश भी अच्छी तरह से बता सकते हैं जेसे, रोग मुक्त, रोग से मुक्त तत्पुरुष समाश, हस्त लिकित हाथ से लिकावा तत्पुरुष समाश, पेड पोधे, पेड और पोधे दोंदो समाश, माता पिता, माता और पिता दोंदो समाश, नभचर नभव में विहार करने वाले आकास में विहार करने वाले भवविग्रई समास जलचर पानी में रहने वाले भवविग्रई समास भवविग्रई समास इसलिए है कि नभव में आकास में तरह तरह के पक्सी विहार करते हैं भूमते हैं जल्चर याने पानी में तरह तरह के चोटी-चोटी जीव जनतु रहते हैं इसे भवग्रे समाज के थे इस तरह से पन्ना नंबर 42 पर जो भाशा ग्यान रुपी प्रश्ण दिये गए उसका दियन हमने किया है अब पन्ना नंबर 42 पर और दो भी प्रश्ण है जि मैं रुटू और मा मनातू अब लगबग 50-60 शब्दों का एक अनुचित अपनी कॉपी में लिखना है जैसे अपनी मा से रुटने के बाद मैं कहता हूं मैं रुटू मा और मनातू इस कविता में बच्चा बड़े ही प्यार से नठकट बच्चा प्यारा बच्चा हर्ष द किया में बच्चे की रहा देख रही थी अपने बच्चे की हर्ष दोनी आवाज सूनकर प्रसन्न मुद्रा से ओव बाहर आती है और अपने बच्चें के अलके याने जो मस्तक पर आई हुए उसके बाल उसे पीछे सवार ते वे कहती है मेरा बेटा मेरे भाग्य तू मेरे अपने पती का प्रतिम्दी करता है तू तू एक बार रूट जाए तो मैं तुझसे डरती हूँ कि तुझे मनाओ कैसे इसलिए यहाँ पे बच्चा भी अपनी मा से कहता है और मा भी अपनी बच्चे को कहती है मैं रूटू मा और मना तू इस तरह से एक बार ये भी बच्चा रूट जाए तो उसे कैसे मनाए जाए इसलिए मा परिशान है तो बच्चा कहता है जिद करता है कि मेरी मा मुझे मनाए मैं रूट हू और मेरी मा मुझे मनाए इस तरह से चोटी-चोटी वाक्या आप लोग अची तरह से लिख सकते हैं उसके बाद कुछ करने को यहाँ पर ज प्रक्ते पे लिखकर उनकी जीवन परिचे दे सकते हैं जैसे यहाँ पे दिया गया है जैशंकर प्रसाद का जन्म 889 में वारा नसी में हुआ इन्होंने कविता कहानी नाटक निबंद उपाम्यास सभी सहीतिक विधाव में अपनी लेकनी चलाई इनकी प्रसिद्ध का विर निचनाय है जर्णा लहर आसू काम यानी कड़ी प्रसाद की कृतियों की भाषा संस्कृत प्रदान है इनकी रचनाव में भातिय संस्कृतिक के उत्कृष्ट रूपों के दर्शन होते हैं इस तरह से आप कड़ी का जीवन परिचे अच्छी तरह से बता सकते हैं एक उपर अच्छी तरह से लिक कर कक्षा में लगा सकते हैं इसलिए आप भी आपके नोटबुक में जैशंकर प्रसाद जी का जीवन परिचे अच्छी तरह से सुन्दर हस्ताक्षर में लिखे और सवाल जवाब के बाद भाषा ग्यान के प्रश्ण लिखने के बाद यह कभी परिचे भी संक्षित में लिखी है